दोस्तों आज के हमारी इस मूवी का नाम है दो ब्लू फैमिली जोके टू इवेंट से इंस्पारड है जिसमें एक आदमी कुछ लड़कियों को कई सालों तक बेस्मेंड में केद रखता है लेकिन क्यूँ ये तो आपको पूरा वीडियो देखने पर ही पता चलेगा तो आए ये चलिए वीडियो में आगे वड़ते हैं मूवी की शुरुवात में अर्मांडो नाम का एक आदमी अपने सामने डैनिंग टेबल पर बेटी हुई एक लड़की को अपने बच्पन की स्टोरी सुना रहा था कि किस तरह से उसकी मान ने आत्म हत्या कर ली और उसे और उसक से कहता है कि उससे जूलिया को देखकर उसके प्यार की याद आती है जैसा कि उसकी मा उससे किया करती थी फिर अर्मांडो जूलिया को ड्रिंग खतम करने का कहता है लेकिन हमें देखते हैं कि जूलिया पूरी तरह से बेडियो में लिप्टी हुई है अर्मांडो उसके टेबल को गिराने के बाद में जूलिया को एक लात मारता है जिससे कि वो गिर जाती है और इस सीन यहीं पर कट हो जाता है फिर अगले सीन में हमें देखते हैं कि अर्मांडो बेस्मेंट पर जा रहा है जहां पर जूलिया बंदी हुई थी वो जूलिया से कहता है कि वो बस अ साथ अच्छे सा रहेंगे वो उसका पूरा ख्यार रखेगा और हमेशा उसका साथ ही रहेगा और फिर यह सिंग यह पर कट होता है और हम देखते हैं कि लेकिन उसे आज भी ऐसा लगता है कि जूलिया जिन्दा है वो कभी न कभी वापस जरूर आएगी जिसके बार में अर्मांडो जेसिका को शाम को एक पार्टी में इन्वाइट करता है और फिर पार्टी में अर्मांडो जेसिका के पास आने की कोशिश करता है जिसके बार में वो उसे भी भ्योश करके अपने बेस्मेंट में ले आता है जूलिया के पास में होश आने पर जेसिका देखती है कि वो बंदी हुई है और इक जंजीरों से निकलना आसाल नहीं है जेसिका अर्मांडो के आगे जट पटा रही थी लेकिन तभी अर्मांडो का चोटा भाई डेनिल महाँ पर बहुत जाता है लेकिन अर्मांडो उसे जैसे तेसे अपने घर से भगा देता है अर्मंड उपर था और यहाँ पर नीचे बेस्मेंट में जैसिका जूलिया से पूछती है कि यहाँ से कैसे निकला जाए लेकिन वो उससे कहती है कि यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है वो पिछले दो सालों से यहां पर केड है और यहां से निकलने के लिए सब कुछ ट्राइ कर चुकी है लेकिन उसके पास में अब यहां से निकलने के लिए एक रीजन है जिसे सुनकर जैसिका को कुछ पी समझ में नहीं आता है फिर सीन कट होता है और हम देखते हैं कि अर्मांडो जूलिया का ख्याल रखता है वो उसे डिनर लाकर देता है और वो से खुद अपने हाथों से नहलाता है फिर अर्मांडो अपने भाई डैनियल के साथ में एक पार्टी में जाता है और यहां पर बेस्मेंट में जूलिया जेसिका को बताती है कि अर्मांडो अपनी एक फैमिली बनाना चाता है और वो अर्मांडो के बच्चे की मा बनने वाली है जूलिया यहां दो सालों से है लेकिन वो यह नहीं चाहती कि उसका होने वाला बच्चा भी यहां पर केड़ रहे इधर पार्टी से वापस आने के बाद में अर्मांडो अपने भाई और उसी गल्फिंड एरिन को अपने घर डिनर पर इन्वाइट करता है और डिनर करते समय अर्मांडो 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 के ड्रिंक में चुपके से बेहोशी के दवाई मिला देता है जिससे अर्मांडो अर्मांडो के सामने ही अर्मांडो की बड़ी को लिक करने लगता है और फिर वो अर्मांडो को भी अपने फैमली बनाना चाहता है। उसने इन सब को यहाँ पर इसलिए बांद कर रखा है कि ताकि कोई भी उन्हें उनकी मा की तरह छोड़कर न जाए। अर्मैंडो की बात सुनकर डैनियल भी उसकी बातों में आ जाता है और वो उसका साथ देने लगता है। और फिर अगले दिन अर्मैंडो के घर पर जूलिया की मा आती है अर्मैंडो के लिए लंच लेकर जिसे डैनियल भगा देता है और जूलिया की मा को डैनियल का भी हैवियर तोड़ा अजीब लगता है। फिर हम यह देखते हैं कि नीचे बेस्मेंट में अर्मांडो लड़कियों को पीट-पीट कर उन्हें रिस्पेक्ट करना सिखा रहा था अब जेसे तेसे शाम होती है और शाम के समय जूलिया अर्मांडो से प्यार से डिनर में हिलती खाने की मांग करती है और वह उस खाने को लेने के लिए चला जाता है लेकिन बाकी की दो लड़किया जूलिया पर हमला कर देती है क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि जूलिया अर्मांडो से मिली हुई है क्योंकि वो उससे बहुत ज्यादा प्यार से बाते कर रही है जिस पर जूलिया सब को ये क्लियर करती है क कि वो बस अपने पेट में पर रहे बच्चे के लिए ये सब कर रही है क्योंकि ये बच्चा उसके पेट से ही जन्मेगा फिर हमें देखते हैं कि डैनियल नीचे जूलिया के पास आता है और जूलिया और बाके की लड़के को खाना देता है जूलिया डैनियल से कहती है कि सब लड़किया ठीक से बातरूम में शौर लेना चाहती है क्योंकि वे सबी यहाँ पर बहुत दिनों से हैं और वे ठीक से नहाई नहीं है और फिर जब अर्मेंडो वाँ पर आता है तो वो गल्स को अपने रूम में ले जाकर अपने रूम की बातरूम में नहलाता है और बातरूम में ही वो दोनों के साथ में इंटिमेड भी होता है लेकिन ये दोनों लड़किया कुछ भी नहीं कर पाती है अब अर्मेंडो हर संडे को सबी गल्स को बेस्मेंट से बाहर लाता था और सब साथ में breakfast करते थे एक family की तरह जहाँ पर Armando ये देखता है कि Daniel और Julia को ज्यादा ही close आ रहे हैं और Jessica एक metal के चम्चे से बाहर गुजरने वाले लोगों को signal देने की कोशिश करती है लेकिन किसी को भी ये नहीं पता था कि Armando हर छोड़े छोड़े चीजों को notice कर रहा है और फिर breakfast करते टाइम Armando जेसिका को breakfast से उठा कर एक room में ले जाता है और वो वहाँ पर उसका टॉप फाड़ कर उसे जोड़ जोड़ से बिल्डर से पीटता है उसे मदद मांगने पर सबक सिकाने के लिए अब फिर हमें ये देखते हैं कि ऐसे ही समय बिटता जाता है और जूल्या के पेट में उसका बच्चा अब बड़ा हो रहा था जूल्या को पता था कि यहां से निकलने में बस डैनियल ही उसकी मदद कर सकता है और वो उसे अपनी बातों में धीरे धीरे फसाने लगी थी लेकिन अगेन अर्मेंडो ये सब नोटिस कर लेता है और वो अपने भाई को समझाते समय उसके सर पर एक बोटल फोर देता है जिससे कि डैनियल घैल हो जाता है और फिर अर्मेंडो अपने छोटे भाई के उपर गरम-गरम कौफी भी डाल देता है अर्मेंडो की ऐसे हरकतों से डैनियल भी समझ जाता है कि उसका भाई mentally disturbed है जो की अपनी बात को मनवाने के लिए कुछ भी कर सकता है और वो अपने भाई को दोका देकर गर्स को बचाने की कोशिश में लग जाता है और फिर एक दिन डैनियल मोका पाकर अपने भाई अर्मेंडो को भेहोशी के दवाई देकर चुपके से उन तालों की चाबिया चुरा लेता है जो की नीचे गर्स के पेरों में बंदी हुई थी और फिर वो बेस्मेंट में जाकर गर्स को वो चाबिया दे देता है अर्मेंडो को जब खोश आता है तो बेस्मेंट से जूलिया जोर जोर से चिला रही थी और अरमेंडो को ये लगता है कि शायद जूलिया को लेबर पेन हो रहा है और वो जल्दी ही बच्चे को जन्म देने वाली है अरमेंडो जल्दी जल्दी पास्क केमिस्ट की दुकान से दवया लेने के लिए चला जाता है लेकिन उसे ये नहीं पता था कि ये सब बस एक नाटक है जूलिया ने डेनियल के साथ में मिलकर ये प्लान बनाया था जूलिया और बाकी की लड़किया अर्मेंडो के जाने के बाद में डेनियल की दे हुई चाबी से अपने अपने जनजीरों के ताले खुल रही थी लेकिन चाबिया इतनी सारी थी कि ताले खुल ही नहीं रहे थे जैसिका जैसेते से अपने ताले खुल लेती है और वो बाहर जाकर मदद मांगती है और उसे बाहर से एक आदमी गुजरतावा दिखाई देता है जो कि उसकी मदद करने अंदर आता है फिर वो आदमी बेस्मेंट में जाकर पुलिस को फोन करता है और वो बाकी लड़कों के ताले भी खोलने में उनकी मदद करता है अब जैसे ही अर्मेंडो वापस आता है तो वो देखता है कि सभी लड़किया आजाद हो चुकी है और उनके पीछे पुलिस आकर उन्हें पकड़ लेती है अगले सीन में हमें देखते हैं कि जूलिया एक पार्क में है और वो अपनी बच्ची के साथ में खेल रही थी जो कि अब बड़ी हो चुकी है और उसे याद आता है कि अर्मेंडो उससे ये कहा करता था कि बलू कलर प्यार का कलर है लेकिन जूलिया के लिए बलू कलर आजादी का कलर है क्योंकि आसमन का रंग बलू होता है जो कि उसे आजादी की याद दिलाता है और फिर इसी के साथ ये मूवी यही पर एंड हो जाती है दोस्ते ये मूवी उन लोगों पर बनी हुई है जिनकी फ्रीडम उनसे छीन ली जाती है पुरी दुन्या में हर दिन हज़र लोग लापता होते हैं और उनके साथ साथ नजाने क्या क्या किया जाता है मुवी में बताया गया है कि कैसे अर्मेंडो लड़के को कैद करके रखता है अपने खुद की खुशार फैमिली बनाने के लिए लेकिन खुशी किसी को कैद करने में नहीं बलकि उसे आजाद करने में है मैंने अक्सरे देखा है कि लोग खुशूरत पक्षियों को अपने घर के पिंजरों में कैद करके रखते हैं सिर्फ डेकुरेशन और सुन्दरता बढ़ाने के लिए लेकिन सही मायने में उनकी जगर छोटे से पिंजरों में नहीं बलकि खुले आस्मान में है हम अपने खुशियों के लिए किसी और की खुशी को क्यों कुर्बान करें आई होप दोस्तो वीडियो आपको पसंद आया हो और हाँ अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो कमेंट में अपना नाम और सिटी टाइप करके बेजें ताकि मुझे भी ये पता चले कि हमारे चैनल को किन किन शेरों से प्यार मिल रहा है तो दोस्तो आज के वीडियो में सिर्व इतना ही अब हम अगली बार मिलेंगे किसी और मोवी के साथ में